जय हिंद। इस वीडियो में Panafic industry लिमिटेड कंपनी पर बात करेंगे। देखिए, एक माह से अधिक समय हो गया जब से इस कंपनी का share प्राइस टूटना शुरू हुआ था और आज के दिन भी share प्राइस नीचे की तरफ लुढ़क रहा है। ऐसे में इस कंपनी का इस वीडियो में हम लोग मेडिकल चेकअप करेंगे। मेडिकल चेकअप अर्थात Share Market की भाषा में कहें तो इसका फंडामेंटल analysis करेंगे। analysis के माध्यम से ये पता लगेगा कि कंपनी का share प्राइस और कितना डाउन जाएगा, ऊपर कब उठेगा। आसान भाषा में कहें तो इसमें अपर सर्किट कब लगेगा, ताकि जो लोग फंसे हुए हैं उन्हें बेनिफिट हो सके। साथ ही इस वीडियो में हम लोग नए लोगों के लिए इस कंपनी में अपॉर्चुनिटी तलाशेंगे कि किस लेवल पर वो लोग इस कंपनी के share को बाई करें ताकि आगे चलकर उन्हें भी फायदा हो सके। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग यह जानेंगे कि जो कंपनी है Panafic इंडस्ट्री लिमिटेड, यह काम क्या करती है। बिजनेस मॉडल हर वीडियो में मैं बताता हूँ कंपनी का। तो इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, एनबीएफसी कंपनी अर्थात नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। कई बार आपको बताया हूँ नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो होती है वो बैंक की तरह ही काम करती हैं, अर्थात लोन वोन प्रोवाइड करती हैं, लेकिन वो रियल में बैंक नहीं होती। काम समझ गए। अब आइए देखते हैं कंपनी का मार्केट कैप। मार्केट कैप है 20 करोड़ रुपया, अर्थात ये एक पेनी stock है, यह तो आपको पता है। share प्राइस है दो रुपया बाईस पैसा और अभी डाउन ट्रेंड में, चूँकि आज के दिन भी इसमें लोअर सर्किट ही लगा है तो लोअर सर्किट में share प्राइस नीचे ही जाता है। हाई लगा चुका है पाँच रुपये बयालीस पैसा का, अर्थात इस कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। यहीं तक आने के बाद जो डाउनफॉल इसमें शुरू हुआ, share का प्राइस नीचे जाना शुरू हुआ, अभी तक नीचे ही जा रहा है। आप इस ग्राफ में देखिए, एक नवंबर से, पिछले साल एक नवंबर से कंपनी का share प्राइस उठना शुरू हुआ और 20 जनवरी तक अप ट्रेंड ग्राफ में ही रहा। लगभग तीन माह तक कंपनी का share प्राइस ऊपर की तरफ ही बढ़ता रहा। एक नवंबर को जब इसका ट्रेंड ग्राफ उठना शुरू हुआ था उस समय इसका share प्राइस बयालीस पैसा था, अर्थात बयालीस पैसा से share प्राइस उठकर पाँच रुपया बयालीस पैसा के आसपास तक आया। देखिए, यह बार बार मैं हर वीडियो में इसलिए बताता हूँ क्योंकि इससे आपको एक मोटिवेशन मिला, आप यह जान सकें कि पेनी stock को हल्का में लेने की जरूरत नहीं है। कितना तगड़ा रिटर्न दिया, बयालीस पैसा से पाँच रुपया बयालीस पैसा तीन माह में। देखेंगे तीन माह में करीब करीब चार पाँच सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। इतना अच्छे खासी कंपनियां भी इतना शानदार रिटर्न इतने कम समय में नहीं देती हैं। ये अलग बात है कि इसमें जितना रिस्क होता है अच्छे कंपनी में उतना रिस्क नहीं होता है, लेकिन मज़ा भी तो है। जो लोग बयालीस पैसा पर या एक रुपया पर भी इस कंपनी के share प्राइस को खरीदते होंगे उनको तो अभी तक पाँच गुना का प्रॉफिट हो चुका होगा। इसलिए मैं यह बताता हूँ। रिटर्न देखिए, अभी तो चूंकि share प्राइस डाउन जा रहा है तो एक सप्ताह में इक्कीस परसेंट टूट चुका है और एक माह में देखेंगे तो करीब करीब साढ़े पचास परसेंट यह share टूट चुका है। तो जब साढ़े पचास परसेंट टूट चुका है तो अब इससे और ज़्यादा टूटेगा इसकी संभावना बहुत कम है। अब आइए काम की बात आपको बताता हूँ। इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है, अर्थात share प्राइस जो ऊपर जाएगा तो वो कब जाएगा, अगर दो रुपया तैंतीस पैसा के हाई को तोड़ देता है, मान लीजिए इसमें ऊपर सर्किट लग जाता है, उसके बाद जब share प्राइस ऊपर जाना शुरू हो जाएगा तो दो रुपया तैंतीस पैसा का जो रेजिस्टेंस लेवल है उसको तोड़कर ऊपर बढ़ जाएगा, तब माना जाए कि अब share मसली तेजी आई है। और सपोर्ट लेवल है दो रुपया, अभी डाउन जा रहा है, मान लीजिए डाउन जा रहा है, दो रुपया के लेवल को भी अगर तोड़ दिया तब समझिए कि बहुत नीचे share प्राइस जा सकता है। हालांकि इसकी संभावना बहुत कम है क्योंकि आर एस आई अट्ठाईस के आसपास आ गया, आर एस आई काफ़ी नीचे आ गया है, इससे नीचे जाने की संभावना नहीं है, ना के बराबर है। इसलिए share प्राइस अब ज़्यादा दिन नीचे नहीं रहेगा, अर्थात ये कहें कि ज़्यादा दिन लोअर सर्किट में नहीं रहेगा। अब बहुत जल्दी इसमें उम्मीद है कि अपर सर्किट लगे और जो लोग फंसे हुए हैं उनको बेनिफिट हो।
क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं क्योंकि इससे ये लगता है कंपनी का कामकाज वर्तमान में कैसे चल रहा है। तो आप देखेंगे क्वार्टर टू में कंपनी को रेवेन्यू यानी कि शुद्ध इनकम जिसको कहते हैं, इनकम हुआ था आठ लाख का, लेकिन जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए उसमें इनकम में थोड़ी कमी आई है, आठ लाख से कम होकर सात लाख ही रह गया, एक लाख का गिरावट हुआ है। और प्रॉफिट की बात करें, मुनाफा, यह पिछले बार मुनाफा नहीं हुआ था, कंपनी को लॉस हुआ था, एक लाख का लॉस हुआ था, जो क्वार्टर टू में दो लाख हुआ है। अर्थात कंपनी एक लाख के लॉस को रिकवर करके दो लाख के मुनाफा पर आई है, मतलब थोड़ा सा बेहतर रिजल्ट हुआ है, भले इनकम में थोड़ी सी गिरावट आई है लेकिन मुनाफा कंपनी का बढ़ा है। और अर्निंग पर share देखिए पिछले क्वार्टर में भी जीरो था, इस क्वार्टर में भी जीरो है। तो खैर पेनी stock में बताता हूँ अर्निंग पर share कुछ ज़्यादा मायने नहीं रखता, क्योंकि पेनी stock में कौन सा हमें लंबे समय तक इसमें ठहरना है, हमें तो पेनी stock में उतना ही दिन तक ठहरना होता है जितना दिन तक मुनाफा हो, फिर चलते बनेंगे। एक साल में कंपनी का share प्राइस कई बार चढ़ेगा, कई बार उतरेगा, कई बार नया हाई बनाएगा, इसलिए पेनी stock में अर्निंग पर share कुछ खास मायने नहीं रखता। यहाँ आप देखेंगे इसके पास रिजर्व भी है चौदह लाख रुपए का। अब चूंकि पेनी stock है तो लाख में ही रिजर्व होता है, कोई बड़ी बात नहीं है। और यह भी देखेंगे क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है। उससे अच्छी बात यह कि कंपनी के ऊपर कर्जा बिल्कुल नहीं, एकदम डेप्ट फ्री कंपनी है। असेट्स कंपनी के पास है जो सत्रह करोड़ छियासठ लाख का असेट्स है कंपनी के खुद की, और यह भी साल दर साल बढ़ते जा रहा है। लियाबिलिटीज़ यानी कि वो संपत्ति जो दूसरों को लौटानी है वह नौ करोड़ उनतीस लाख की है। लियाबिलिटीज़ देखिए हालांकि असेट्स के मुकाबले कम है लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि पेनी stock है ना, तो लगभग दस करोड़ लियाबिलिटीज़ है, यह काफ़ी ज़्यादा है। और यह भी देखेंगे तो साल दर साल बढ़ते जा रहा है। कंपनी को इस पर ध्यान देना चाहिए, लियाबिलिटीज़ कम करनी चाहिए, रिजर्व और असेट्स कंपनी की अपनी बढ़ानी चाहिए। प्रोमोटर्स के होल्डिंग है, ये थोड़ा सा देखिए पेनी stock में जब प्रोमोटर्स की होल्डिंग होती है, भले कम हो या ज़्यादा हो लेकिन होती है तो मुझे बहुत खुशी होती है। प्रोमोटर्स के पास छः पॉइंट नाइन जीरो करीब सात प्रतिशत की हिस्सेदारी है और बाकी की जो share है तिरानवे पॉइंट दस परसेंट, यह देखेंगे तो पब्लिक के पास इसकी हिस्सेदारी है। किसी भी पेनी share में पब्लिक के पास हिस्सेदारी ज़्यादा होती है। एक अच्छी बात यह है कि कंपनी पहले डिविडेंड भी देती थी। लास्ट टाइम कंपनी ने सिर्फ 2015 में डिविडेंड दिया था, 2015 के बाद से कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है। 2015 में कंपनी ने 20 पैसा प्रति share के हिसाब से डिविडेंड दिया था, यानी कि एक share पर 20 पैसा इसने डिविडेंड दिया था। अब चूंकि पेनी stock है, पेनी stock जितने होते हैं ना, अगर डिविडेंड देते भी हैं तो वो सिर्फ पैसे में डिविडेंड देते हैं, रुपये में नहीं देते हैं। तो अब अगर काम की बात करें तो काम की बात ये होगी कि यह जो कंपनी है एन बी एफ सी कंपनी है, और मैंने बार बार अपनी पिछली वीडियो में बताया है कि इस तरह की जो बिजनेस वाली कंपनियां हैं, खासकर कोरोना के बाद इनका बिजनेस मॉडल काफ़ी बढ़ा है और आने वाले समय में इस तरह की कंपनियाँ ग्रो करेंगी। तो अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो बेशक कर सकते हैं, लेकिन पेनी stock है तो उतना ही रुपये लगेगा जितना अगर गुम हो जाए तो आपको नुकसान नहीं हो। और जो लोग फंसे हुए हैं इसमें हाई प्राइस पर share को बाई करके, तो बेशक ठहरिए, share प्राइस ऊपर अब जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं, जल्द इसमें अपर सर्किट लगेगा। भरोसा रखिए अपने इन्वेस्टमेंट पर और अपने आप पर, इसमें जल्द अपर सर्किट लगेगा, उसके बाद share प्राइस ऊपर जाएगा तो वहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाइएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।